नमस्ते दोस्तों KADrecipes में आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे paneer ki sabji. मैं आज इसकी ग्रेवी बना रही हूँ। आप इस तरीके से ग्रेवी बनाओ और किसी भी सब्जी में डाल दो, इसके अंदर बहुत ही बढ़िया आएगी, मैं गारंटी के साथ बोलती हूँ। और घर वाले भी और मेहमान भी खा के आपकी तारीफ़ करने से थकेंगे नहीं कि आपने कैसे बनाई ये ग्रेवी। और मैं साथ-साथ आपको पनीर के फ़ायदे भी बताऊंगी, तो आप लास्ट तक मेरा वीडियो ज़रूर देखें। इसके लिए मैंने यहाँ पे दो टमाटर बड़े पीसेस में काट लिए हैं, क्योंकि हम ग्रेवी बनाएंगे इसलिए इसका बारीक काटना ज़रूरी नहीं है। दो प्याज भी मैंने इस तरह से बड़े-बड़े ही काट लिए हैं। यहाँ मैंने पाँच छः लहसुन की कलियाँ और अदरक का टुकड़ा ले लिया है। यहाँ मैंने सात आठ नंग काजू ले लिए, ये ऑप्शनल है, आपको पसंद है तो डाल सकते हो ना स्किप भी कर सकते हो। यहाँ पे मैंने खड़े मसाले ले लिए हैं, तेज़ पत्ता, दालचीनी, सूखी लाल मिर्च, काली मिर्च, और यहाँ पे मैंने ये धनिया की डंठल ले ली है। अब हम कढ़ाई रख देंगे और कढ़ाई के अंदर मैं एक चम्मच ऑयल डाल दूँगी और इसके अंदर हम एक चम्मच जीरा डाल देंगे। जीरा डालने के बाद हम इसके अंदर सारे खड़े मसाले डाल देंगे। फिर हम इसके अंदर अदरक और लहसुन डाल देंगे और इसे हम आधी मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। फिर हम काजू भी डाल देंगे इसके अंदर और प्याज भी डाल देंगे और मिक्स कर लेंगे। हमारा प्याज थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए उसके बाद हम इसके अंदर फिर टमाटर डाल देंगे। पनीर में पो-, पोटेशियम, कैल्शियम और मैग्नीशियम बी-, बीपी को नॉर्मल करने में मदद करता है, इसीलिए हमें पनीर ज़रूर खाना चाहिए। अब हम इसके अंदर एक चम्मच नमक डाल देंगे। और यहाँ पे आपको सब्जी को अच्छी तरह से पका लेना है, और इसके अंदर कच्चापन बिल्कुल न रहे, इस बात का ध्यान रखना है। अब हम अच्छे से ढक्कन लगा के इसको पकने देंगे। यहाँ पे आपकी सब्जी कच्ची रहेगी तो इसका टेस्ट बिल्कुल भी नहीं आएगा। अच्छा, अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पनीर खाने से आपकी इम्यूनिटी सिस्टम भी बढ़ती है। अब हम इसके अंदर धनिया की डंठल डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम।
आपका यहाँ पे प्याज टमाटर थोड़ा जलने लगे या ऐसे लगे तो आप इसके अंदर एक चम्मच जितना पानी डाल सकते हो, ज़्यादा पानी नहीं डालना है आपको यहाँ पे। यहाँ पे आप देख सकते हो हमारे टमाटर भी अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। यहाँ से इसका छिलका भी निकल रहा है। तो ये हमारी ग्रेवी, ये प्याज टमाटर अच्छे से भून चुके हैं हमारे। अब हम इसको गैस ऑफ कर लेंगे इसका और हम इसको ठंडा होने देंगे। आपको गरम-गरम नहीं पीसना है, इस बात का ध्यान रखें, नहीं तो आप गरम-गरम पीस दोगे तो आप जल भी सकोगे क्योंकि मिक्सी उछलती है इसी वजह से। अब ये अच्छे से ठंडा भी हो चुका है तो अब हम इसको मिक्सी में पीस लेंगे। मैंने इसकी ग्रेवी बना ली है। इसके अंदर मैंने बिल्कुल भी पानी नहीं डाला है, सिर्फ मैंने इसको चला लिया था मिक्सी में। अब मैंने वही कढ़ाई ले ली है और इसके अंदर मैंने एक चम्मच ऑयल और एक चम्मच घी डाला है। आप बटर भी ले सकते हो और घी से भी बना सकते हो और ऑयल से भी बना सकते हो। यहाँ पे मैंने एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डाला है। आप यहाँ पे लाल मिर्ची पाउडर डाल दो, आपकी सब्जी का कलर बहुत ही बढ़िया आएगा। और अब हम इसके अंदर ग्रेवी डाल देंगे और आपकी लाल मिर्ची जले नहीं, इस बात का ध्यान रखना है आपको। धीरे धीरे करके अच्छे से मिक्स कर लेना है यहाँ पे आपको। अब हम इसके अंदर आधी चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरह से। अब यहाँ पे मैं एक चम्मच बेसन डाल दूँगी। बेसन डालने से आप इसके अंदर पानी डालते हो तो ये सब्ज़ी आपकी गाढ़ी बन के आती है। और होटल ढाबे में हमेशा बेसन डालते हैं, जिससे कि बहुत ही बढ़िया सब्ज़ी बनती, लगती है हमें। और अब हम इसके अंदर आधा गिलास पानी डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मैं यहाँ पे दो चम्मच मलाई डाल दूँगी और इसे मिक्स कर लेंगे।
पनीर के अंदर हाई क्वालिटी का प्रोटीन भरपूर मात्रा में होता है और ये आपकी त्वचा और बालों को भी स्वस्थ रखता है। यहाँ पे मैं दो पिंच चीनी डाल दूँगी। चीनी डालने से आपकी सब्ज़ी बिल्कुल भी मीठी नहीं होगी और ये आपकी सब्ज़ी को बहुत ही बढ़िया बनाएगा चीनी डालने से। चीनी डालते हो आप तो ये क्या होता है, सारे मसाले को बैलेंस करता है यहाँ पे और कुछ भी टेस्ट ऐसा नहीं आता है इसमें, खट्टापन या थोड़ा ऐसा मीठापन या कुछ भी। हम यहाँ पे एक चम्मच गरम मसाला डाल देंगे और इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। अब मैं यहाँ पे पनीर डाल दूँगी। पनीर मैंने गर्म पानी के अंदर रखा था, जिससे कि पनीर बहुत ही सॉफ्ट है। अब मैं अच्छी तरह मिक्स कर लूँगी पनीर को। और आप पनीर को मिक्स करो तो धीरे धीरे करके मिक्स करो, क्योंकि आपका पनीर टूट भी सकता है। मैं यहाँ पे मेरा बहुत ही सॉफ्ट पनीर है, इसीलिए मैं बिल्कुल धीरे धीरे करके मिक्स कर लूँगी। अब हम इसके अंदर एक चम्मच कसूरी मेथी डाल देंगे। आप देख सकते हो कितना अच्छे से इसके अंदर से ऑयल भी निकलने लगा है, बहुत ही बढ़िया बन के आती है। यहाँ पे मैं एक चम्मच घी डाल रही हूँ, ये ऑप्शनल है, आपको पसंद है तो ऊपर से डाल सकते हो, लेकिन ऊपर से डाला हुआ बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। इस तरह से हम सब्जी को मिक्स कर लेंगे। पनीर खाने से आपकी इम्यूनिटी सिस्टम भी बढ़ती है। आप देख सकते हो paneer ki sabji कितनी बढ़िया लग रही है हमारी। अब हम इसके अंदर हरा धनिया डाल देंगे। हमारी paneer ki sabji बनके तैयार है। आप देख सकते हो कितनी बढ़िया लग रही है ये सब्जी। अब हम सर्व कर लेंगे। ये सब कर लिया है मैंने। आप रोटी के साथ, पराठे के साथ, नान के साथ खा सकते हो।